Hello friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। और मैं हूँ Manish, और काफ़ी दिनों के बाद कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे। और बहुत सारे लोगों का ये कमेंट्स जो है आया हुआ था और जो है फ़ोन कॉल्स जो है आ रहे थे कि सेल्स एंड marketing के ऊपर आप जो है वीडियो बनाइए और किस तरीके से हमें जो है marketing फील्ड में काम करना चाहिए और किन किन स्टेप को फॉलो करके हमें marketing, sales and marketing करनी चाहिए, तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और ये जो है आप अगर नया बिज़नेस स्टार्ट करने वाले हो या फिर अपना बिज़नेस जो है शुरू कर चुके हो या फिर समय में आप करने वाले हो, तो इन तीनों के लिए ये जो वीडियो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें। सेल्स एंड marketing में आने से पहले आपका सबसे बड़ा प्रोसेस होना चाहिए, वो है कि उस जगह पे कौन सी अगरबत्ती की नीड होती है, मतलब कौन सी अगरबत्ती लोग जलाना पसंद करते हैं, किस अगरबत्ती की जो है डिमांड काफ़ी अच्छी होती है, कौन सी कंपनी की अगरबत्तियाँ वहाँ जो है ज़्यादा डिमांड में बनी होती है, आपकी जो अगरबत्ती आप तैयार कर रहे हैं वो किस कैटेगरी में आती है, लोग किस टाइप की अगरबत्तियाँ जलाना पसंद करते हैं, वो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर बिना जाने बिना समझे अपना कुछ भी प्रोडक्ट अपना तैयार कर लें और marketing फील्ड में उतर जाएं तो आपका प्रोडक्ट जो है पूरी तरीके से फेल हो जाएगा। आप ज़्यादा दिन या फिर ज़्यादा लॉन्ग टाइम मार्केट में नहीं टिक पाओगे, इस चीज़ को आप ध्यान रखना। बहुत सारे लोग इस चीज़ के ऊपर गलती करते हैं, आ, marketing फील्ड बिना समझे अपना प्रोडक्ट जो है तैयार कर लेते हैं, तो ऐसा करना आपके लिए बहुत बड़ी नाकामी होगी agarbatti business के अंदर। और ये बिज़नेस ऐसा है कि यहाँ कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है, आपको एक एक चीज़ एक एक स्टेप को ध्यान में रखते हुए काम करना है। सबसे पहला चीज़ होता है कि हमें प्रोडक्ट जो है डिफाइन करनी है कि उस जगह पे कौन सी प्रोडक्ट जो है ज़्यादा चलती है। जैसा कि मैं एग्जांपल में एक दिखाना चाहता हूँ, जैसा कि एक ये जो पैकेट है जो कि जिस एरिया में मैं रहता हूँ वहाँ के आसपास जगह पे काफ़ी जो है डिमांड में होती है, और ये है भारतवासी परिमल मंदिर की जो है एक पैकेट होती है और ये काफ़ी बिकती है, काफ़ी लोगों का इसमें ट्रस्ट है लोगों का, और काफ़ी जो है लोग इसे यूज़ करते हैं। और ये प्रोडक्ट जो है दिखाने का मेरा मतलब ये है कि अगर आप जिस मार्केट में marketing करना चाहते हो वहाँ की कुछ जो है सैंपल्स या फिर कुछ जो अगरबत्तियाँ जो काफ़ी चलती हैं, जो लोगों के ऊपर काफ़ी डिमांड होती है, उसकी कंपनी की आपको कुछ अगरबत्ती लेनी है और उसे ट्राई करना है कि जो वो प्रोडक्ट बेच रहे हैं उसमें क्या खासियत है जो कि लोग उसे ख़रीदते हैं, और आपके अगरबत्ती जो आप जो प्रोडक्ट तैयार कर रहे हो उसमें क्या खासियत होगी जो कि लोग उसमें ख़रीदेंगे, या फिर आपको कंपेयर करना है कि इस अगरबत्ती में कैसी क्वालिटी होती है और आपके अगरबत्ती में किस टाइप की क्वालिटी होती है। कुछ स्टिक मैं आपको दिखाता हूँ इसका, और जला के भी ट्राई कर लेते हैं।
और ये है जो परिमल मंदिर की भारतवासी अगरबत्तियाँ हैं, काफ़ी इसमें जो है फ्रेगनेंस अच्छा है। तो इसी तरीके से कोई आपका, आप जिस एरिया में हो वहाँ आपको देखनी है कि कौन सी अगरबत्ती वहाँ सबसे ज़्यादा जो है चलती हैं, उनका आपको सैंपल लेना है और सैंपल लेके कुछ आपको ट्राई करनी है कि उनकी अगरबत्ती में और आपके अगरबत्ती में क्या फ़र्क है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आपको पूरी उनकी जो है वो बड़ी कंपनी है तो जाहिर सी बात है उसमें क्वालिटीज़ होंगी ही होंगी। और एक चीज़ आप ध्यान दोगे कि जो उनकी प्रोडक्ट है और जो आपकी, जो आप तैयार किए हो, जो भी परफ्यूम यूज़ करके आप तैयार किए हो, तो आपको इसमें एक आपको क्वालिटी की जो है फ़र्क नज़र आएगी। जो बड़ी कंपनियां हैं और जो आपकी अगरबत्ती में जो भी कमी होगी, आपकी अगरबत्ती के अंदर जो भी कमी होगी, चाहे वो परफ्यूमिंग हो, चाहे बर्निंग पावर हो या फिर और कुछ जो चीज़ें होंगी, वो आपको समझ में आएंगी कि जो बड़ी कंपनियां हैं वो किस तरीके से अपनी अगरबत्तियां तैयार करती हैं और किस तरीके से उनका फ्रेगनेंस आता है। और जो एसेस होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हो एसेस हो गया, आपका जो धुआं है वो किस तरीके से निकलता है, वो सारा चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। और उसके बाद भी ये आप, आपको आसानी होगी कि जो हमारी अगरबत्तियाँ हैं उसमें किस किस तरीके से अंतर है या फिर फ़र्क है। और इसमें कुछ ज़्यादा खर्च आपको नहीं करना पड़ेगा, आपको जो है कुछ कुछ पैकेट लेनी है, दस रुपये में भी उनका जो है प्रोडक्ट काफ़ी आता है जो बड़ी कंपनी होती है, चाहे साइकिल प्योर हो या फिर जो है जेड ब्लैक हो या फिर और जो है परिमल मंदिर जैसा आपको मैं दिखा रहा हूँ, वैसा मैं बहुत सारी जो है पैकेट को ट्राई करते रहता हूँ ताकि ये पता लगे कि हम जो अगरबत्तियाँ तैयार करते हैं और उन वो जो बड़ी कंपनियाँ हैं वो अगरबत्ती तैयार करती हैं उसमें क्या जो है खासियत होती है जो कि लोग उसको काफ़ी ट्रस्ट करते हैं और काफ़ी पसंद करते हैं। जैसा कि ये मुक्स अगरबत्ती का है स्वर्ण चंपा, ये भी काफ़ी जगह बहुत अच्छा मानी जाती है और बहुत ज़्यादा लोग है लोग उसे यूज़ करते हैं। और यह है जेड ब्लैक का, ये फ्रूटी फ्लेवर में है, ये भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप कोई फ्रूटी फ्लेवर में तैयार करना चाहते हो तो कोई फ्रूटी फ्लेवर का जो बड़ी कंपनी है उसका अगरबत्ती आप ट्राई करके देखिए, फिर आपको जो फ़र्क है वो एक्चुअल में नज़र आ जाएगा कि उनकी अगरबत्तियों में क्या खासियत होती है और आपकी अगरबत्ती किस पोजीशन में है। उसके बाद आपको सेकंड चीज़ जो है मार्केटिंग फील्ड में जो है ध्यान देने वाली सबसे बड़ी बात होती है, वो है आपको कभी भी आपका जो है प्रोडक्ट डिसाइड नहीं करना है। आपको सबसे पहले दुकानदार जहां आप माल सेल करना चाहते हो वहां देखना है कि वहां किस टाइप की अगरबत्ती की रिक्वायरमेंट होती है, लोग किस टाइप की अगरबत्तियां यूज़ करना पसंद करते हैं, या फिर दुकानदार जो है किस टाइप की अगरबत्तियां उनको बेचना अच्छा लगता है।
तो उसके लिए आप, आपको प्रोडक्ट कभी भी डिसाइड नहीं करना है, क्योंकि इस मार्केट में कंपटीशन इतना है कि आपको एक बार में कभी भी समझ में नहीं आएगा कि किस टाइप की अगरबत्तियाँ जो है मार्केट में चलती हैं। और उससे पहले आपको ये कुछ इस टाइप की आपके प्रोडक्ट की जो है सैंपल किट आपको तैयार कर लेनी है। और इस सैंपल किट में आपको जो भी फ्रेगनेंस आप तैयार करना चाहते हो, जो भी आप तैयार कर रहे हो, जैसा प्रोडक्ट आप बना रहे हो, चाहे वो कोई भी सेगमेंट में हो, उसकी आपको कुछ कुछ स्टिक जो है पैक करके रखनी है और उसको सैंपल किट के ज़रिए से आपको दुकानदार को प्रोवाइड करवाना है। तो यहाँ पे आपका एक कुछ एग्जाम्पल सेट होगा जिससे आप बात कर सकोगे कि हमारे पास इस टाइप की जो है अगरबत्तियाँ तैयार होती है और इस क्वालिटी में तैयार होती है, और इस तरीके से हम जो है फ्रेगनेंस अलग-अलग क्वालिटी में तैयार करते हैं और जो है अपना प्रोडक्ट जो है तैयार करते हैं। तो इस टाइप की सैंपल किट्स में आप उसको प्रोवाइड कीजिए और इसमें दो चीज़ों का आपको फ़ायदा होने वाला है। एक तो अगर उनको प्रोडक्ट समझ में आता है तो उनसे आपको ऑर्डर जो है मिल जाएगा, और अगर प्रोडक्ट उनको आ, समझ में नहीं आता, मतलब वो आपका प्रोडक्ट जो है पसंद नहीं करते या फिर क्वालिटीज़ हो या फिर और कुछ ज़रिए से, तो इसमें आपको समझ में आएगा कि आपका प्रोडक्ट में कोई ना कोई जो है कमी है या फिर ख़राबी है, तो उसे आप पहले सॉल्व कर सकते हो, फिर उसके बाद जो है अपना अगला मार्केट जो है सेकेंड टाइम से आप तैयार कर सकते हो। और कभी भी आपका प्रोडक्ट marketing फील्ड में कुछ सीखे और जाने बिना आपको प्रोडक्ट तैयार नहीं करना, क्योंकि यहाँ कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि आप अगर नए होंगे तो आपको रिजेक्शन ज़रूर मिलेगा। और यही कुछ रिजेक्शन से ही आप जो है सीख सकते हैं कि किस टाइप की अगरबत्तियाँ हमें जो है तैयार करनी होती है और किस टाइप की जो है अच्छी से अच्छी क्वालिटी में हम जो है अपना प्रोडक्ट जो है तैयार कर सकते हैं। क्योंकि क्वालिटी ही एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें आपके प्रोडक्ट का ट्रस्ट होगा, लोग उसे पसंद करना चाहेंगे और यूज़ भी करना चाहेंगे। इसमें आपका दोनों तरीके से फ़ायदा जो है होने वाला है। तो marketing के फील्ड में इन सब छोटी-छोटी बातों के ऊपर या फिर प्रोसेस के ऊपर आपको कोई नहीं बताएगा, क्योंकि मैं भी marketing फील्ड में जब उतरा था तो कोई मेरे को जो है गाइड करने वाला नहीं था, तो काफ़ी मुझे तकलीफ़ें हो जो है हुई थी। तो मैं ये नहीं चाहता कि अगर कोई जो नया marketing के फील्ड में काम करेगा तो उनको प्रॉब्लम्स हो, इसके लिए मैंने ये प्रोसेस आपको बताया है। और आगे जो है एक स्टार्टिंग जो है Sales का जो स्ट्रेटेजी है जो आपको मैं बताया हूँ, इसके बाद आपको जो प्रोडक्ट है वो आपको कैसे तैयार करना है और marketing फील्ड में किस टाइप की जो स्कीमों का यूज़ करके या फिर जो प्रोसेस और है, बड़ी-बड़ी प्रोसेस है, उनके बारे में आगे मैं बात करते रहूँगा। और ये स्टार्टिंग प्रोसेस है, इनको आप ध्यान दीजिए।
तभी आप एक अच्छा सेल्समैन बन पाएंगे और आप अपने प्रोडक्ट को जो है अच्छे से सेल कर पाओगे। और काफ़ी लोगों का एक जो रिक्वायरमेंट थी वो है मेरा नंबर, और कुछ प्रॉब्लम की वजह से मैं जो है यूट्यूब से अपना नंबर हटा दिया था, channel से हटा दिया था, और कुछ दिनों में ये नंबर मैं फिर से प्रोवाइड कर दूंगा। तो जिनका जैसा क्वेश्चन होता है या फिर अभी जो है बहुत सारे लोगों का जो मेरे प्रोडक्ट हैं वो भी डिमांड है कि सर आपका प्रोडक्ट जो है हमें चाहिए, चाहे वो रॉ अगरबत्ती हो या फिर पैकेजिंग का हो या फिर पैकेजिंग मटेरियल हो या फिर परफ्यूम्स हो, तो उसके ऊपर कुछ जो है मैं काम कर रहा हूँ और लोगों तक मैं भी अपना प्रोडक्ट जो है सेल करना चाहता हूँ। और जिसको जो प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट होगी उसको मैं ज़रूर उसको मैं ज़रूर पूरा करना चाहूँगा। और ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा हो तो हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। और जो marketing फील्ड में sales and marketing का जो है अलग अलग सीरीज़ में मैं वीडियो डालते रहूँगा। ये हमारा जो है first step था, जो कि इसके बाद marketing के फील्ड में और कौन कौन सी स्टेप है जिनको फॉलो करके आपको काम करना होता है, उन सारी चीज़ों के बारे में स्टेप बाय स्टेप पार्ट के थ्रू मैं आपको देते रहूँगा वीडियो के माध्यम से। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले कुछ नए सेल्स ट्रेनिंग के साथ में।